हे मनुष्य, ईश्वर ने आपको जीवन दिया है, इसका मतलब यूँ नहीं कि आप इसे यूँ ही बर्बाद कर लीजिए या इस जीवन को सही ढंग से, सही तरीके से नहीं जीने के कारण आप एक दिन मर जाइए। सभी लोग इस समाज में, इस संसार में यही देखते हैं कि एक दिन वह बच्चा था, कुछ समय के बाद वह जवान हो गया, कुछ समय के बाद वो बूढ़ा हो गया और कुछ समय के बाद वो एक दिन मर गया। लेकिन मैं Ishwar Putra Aadishri Arun आपसे यह कहता हूं कि आपको ईश्वर ने जीवन इसलिए नहीं दिया कि आप एक दिन मर जाइए। हे मनुष्य, ईश्वर पुत्र के पास एक योजना है। धर्मशास्त्र यिर्मयाह अध्याय 29 का श्लोक 11 उल्टा करके देखो। धर्मशास्त्र यिर्मयाह अध्याय 29 का 11 यह कहता है कि जो कल्पनाएँ मैं तुम्हारे विषय में करता हूँ उन्हें मैं जानता हूँ, वे हानि के नहीं बल्कि कुशल के हैं, यानी कि इस योजना में जिंदगी है। ईश्वर पुत्र ने आपके लिए जो योजना बनाया है उसमें जिंदगी है, लेकिन कोई और है जो आपके लिए योजना बना रहा है और वो है शैतान। उसके योजना में आपके लिए मृत्यु है, लेकिन आपका विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए। धर्मशास्त्र 1 पतरस अध्याय 5 का श्लोक 8 उल्टा करके देखो। ईश्वर पुत्र आपको बचाना चाहते हैं और शैतान आपको नष्ट करना चाहते हैं, लेकिन आप स्वयं को बचाने या स्वयं को नष्ट करने के लिए स्वतंत्र हैं। क्यों? क्योंकि स्वतंत्रता ईश्वर का मनुष्य के लिए एक बहुत बड़ा उपहार है। निर्णय आपको करना है कि आप परमेश्वर के तरफ जाएँगे या आप शैतान के तरफ जाएँगे। लेकिन ईश्वर ने मनुष्य से कहा कि तुम जिंदगी को चुनो।
एक बार चार इंजीनियर एक गाड़ी ठीक कर रहा था। सुबह से शाम हो गया, लेकिन वह गाड़ी ठीक नहीं हुई। वे चारों इंजीनियर बहुत निराश हो गया कि यह गाड़ी ठीक नहीं होती है, क्या बात है। उसी समय वहां पर एक बूढ़ा व्यक्ति आया और उस इंजीनियर से कहा कि क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूं? तो पता है क्या हुआ? वो चारों जवान इंजीनियर उस बूढ़े व्यक्ति को देखने लगा। उसने उस बूढ़े व्यक्ति से कहा कि आप मेरी मदद करेंगे, हम चारों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट इंजीनियर हैं, आप हमारी मदद करेंगे। उस बूढ़े व्यक्ति ने कहा कि नहीं नहीं भाई, आप सुबह से परेशान हो रहे हैं और गाड़ी ठीक नहीं हो रही है, अच्छा मुझे दो मिनट दे दीजिए। तो वह इंजीनियर ने कहा कि चलो आपको दो मिनट दे देते हैं। वह बूढ़ा व्यक्ति गाड़ी के पास गया और देखा कि क्या सही है क्या नहीं है, तुरंत गाड़ी को स्टार्ट कर दिया। तब चारों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के विद्वान इंजीनियर उस बूढ़े व्यक्ति के पैर में गिर पड़े और बोले, सर मुझे सुबह से शाम हो गई, लेकिन मैं गाड़ी को ठीक नहीं कर पाया, लेकिन आप इस गाड़ी को दो मिनट से पहले ही ठीक कर दिया। आप कौन हैं? आप कहाँ से आए हैं? आपने कहाँ से पढ़ाई की है? वह बूढ़ा व्यक्ति मुस्कुराया और बोला कि मेरा नाम हेनरी फोर्ड है और मैं ही इस गाड़ी का जन्मदाता हूँ। ठीक इसी प्रकार चार धर्म, हिंदू, ईसाई, इस्लाम और सिख धर्म के विद्वान एवं प्रवर्तक पाँच हजार एक सौ तेईस वर्षों से लोगों के रहन सहन, जीने का तरीका तथा लोगों के सोच को पवित्र बनाने में लगे थे। अब कलयुग का अंत होने को आया, लेकिन आज तक वो ऐसा नहीं कर सके। उनकी परेशानी को देखकर मैं Ishwar Putra Aadishri Arun ने कहा कि आप थोड़ा समय मुझे दे दीजिए। इन चारों धर्म के प्रवर्तकों ने मुझसे कहा कि क्या आप इन अधर्मियों को ठीक करेंगे? अच्छा, तुम नहीं मानते हो तो चलो मैं तुमको एक बार अवसर दिया।
जब मैं अकेला चारों धर्मों के लोगों को टीच कर उनमें परिवर्तन लाने लगा तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आप कौन हैं, आप कहाँ से आए? मैंने जवाब दिया कि मैं पूर्ण ब्रह्म का इकलौता बेटा हूँ, मैं पूर्ण ब्रह्म का प्रतिबिंब हूँ, मैं अपने पिता के गोद से उतरकर धरती पर आया हूँ। मैं वही व्यक्ति हूँ जिसने संसार के सभी चीजों तथा सभी मनुष्यों की रचना की। अब वो व्यक्ति आपसे यह कह रहा है कि क्या आपको जीवन चाहिए? क्या आप अमरता को प्राप्त करना चाहते हैं? क्या आप कोरोना जैसे भयंकर महामारी के तीसरे लहर से बचना चाहते हैं? अगर यदि आपका जवाब हाँ में है तो आप साधना को सिद्ध कीजिए। उस साधना में है भूत शुद्धि, अनुलोम विलोम प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम और उज्जयी प्राणायाम। इसके साथ नाम जप और भोजन करने का सही तरीका को जानिए और हमारे दिए गए निर्देश पर इस साधना को आप केवल तीन महीना में सिद्ध कर सकते हैं। यदि आप अपनी गति से चलेंगे तो आपको इस साधना को सिद्ध करने में छह महीने लग जाएंगे। लेकिन ये जरूर है कि आप अमरता को प्राप्त करेंगे, आपकी मृत्यु नहीं होगी, आप बूढ़ा नहीं होंगे, आप पुनर्जन्म को प्राप्त नहीं होंगे तथा सब प्रकार के रोग एवं संकट से मुक्त हो जाएंगे। लेकिन इस बात का ख्याल रखिए कि ये साधना केवल शुद्ध हवा में ही सिद्ध हो सकता है, पॉल्यूटेड हवा में नहीं। और साधना को सिद्ध करने के लिए आप एयर प्यूरीफायर मशीन खरीदकर कमरे में लगा लीजिए और उस कमरे में बैठ करके एक घंटा सुबह और एक घंटा शाम में या सोने से पहले आप साधना को सिद्ध करने का अभ्यास कीजिए। बस आप देखेंगे कि आप पहले से एकदम स्वस्थ, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक और आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा हो चुका है।
मनुष्य न तो कभी बीमार होगा, न कभी बूढ़ा होगा, न कभी महामारी का शिकार होगा और न कभी मरेगा। वह अनंत जीवन प्राप्त कर लेगा। वह अमरता को प्राप्त कर लेगा। उसे चिरंजीवी होने का वरदान मिल जाएगा। धरती पर कुल आठ लोग हैं जिन्हें चिरंजीवी होने का वरदान प्राप्त है। वह जब से जन्म लिया तब से न कभी बूढ़ा हुआ और न कभी मरा। उनके शरीर में योग की आठों सिद्धियां मौजूद है। वे आज भी धरती पर मौजूद हैं। ईश्वर के द्वारा उनको अनंत जीवन मिला है। वे आठ व्यक्ति हैं। नंबर एक अश्वत्थामा, नंबर दो राजा बलि, नंबर तीन वेद व्यास, नंबर चार हनुमान जी, नंबर पाँच विभीषण, नंबर छः कृपाचार्य, नंबर सात परशुराम जी और नंबर आठ ऋषि मार्कंडेय।
अश्वत्थामा बलिर्व्यासो हनुमानश्च विभीषणः कृपः परशुरामश्च सप्तैते चिरञ्जीविनः। सतप्तान् स्मरे नित्यं मार्कण्डेयं यथाष्टमम्। जीवेद्वर्षशतं सोऽपि सर्वव्याधि विवर्जिता। इस श्लोक का अर्थ है अश्वत्थामा, राजा बलि, वेदव्यास, हनुमान जी, विभीषण, कृपाचार्य और परशुराम, ये सात चिरंजीवी हैं। और नीचे का दो श्लोक का अर्थ है कि जो कोई मार्कंडेय और पहले का सात ऋषि का नाम यदि प्रतिदिन प्रातःकाल स्मरण करते हैं तो वह सर्व प्रकार के रोग एवं व्याधि से छुटकारा पा लेंगे।
जो मेरे मार्ग पर चलेगा वह कभी भी नहीं मरेगा। वह मृत्यु के चंगुल से छूटकर अनंत जीवन में प्रवेश करेगा।
भारत की इस पुण्य भूमि पर ऐसा फूल खिला। Ishwar Putra है नाम जिसका, सतगुरु स्वरूप है।
तथास्तु अर्थात ऐसा ही हो।